World Regional Geography में आज हम एक कदम और आगे बढ़ते हैं। हमने कल Israel और Palestine के मुद्दे पर डिस्कशन की, जिसमें हमने आपको एक अंश बहुत अच्छे से कवर करा दिया कि एक्चुअली में पैलेस्टीन जिस कंट्री का जिक्र करते हैं वो कहाँ है, क्या है। आज के स्टेट में हम, आज के समय में हम ज्यूइश स्टेट ऑफ Israel के बारे में पढ़ते हैं, वो कब एग्जिस्टेंस में आया, वो डिमार्केशन करके दी कि उसके आसपास में कौन से मुल्क हैं, कौन से नेचुरल फीचर्स हैं, क्या क्लाइमेटिक टाइप है, पॉपुलेशन का कंसंट्रेशन और इंपॉर्टेंट वाटर बॉडीज़। हमने इन सब के बारे में बहुत अच्छे से डिस्कशन की। World war one, world war one two की क्या भूमिका थी, यूनाइटेड नेशन की स्पेशल कमेटी ऑन पैलेस्टीन का क्या डिसीजन आया, और नाइनटीन हंड्रेड एटीन में ब्रिटिशर्स ने क्या डिसीजन लिया 1922 से 1947 के बीच में इसे रूल करने का, किस तरह से पैलेस्टीनियन की जो अरब एथनिसिटी बेस्ड पॉपुलेशन थी वो मेजॉरिटी में थी उस रीजन में, मैक्सिमम लैंड भी ऑन करती थी, लेकिन जो एक माइनॉरिटी ग्रुप था 1918 का वो 1948 आते आते वहाँ का एक मेजॉरिटी ग्रुप बन करके उभर आया और उन्हें हम कहते हैं द इजराइलाइट। ओके, हमने इन सब के बारे में पढ़ा और हमने ये संकल्प किया था कि अगले लेक्चर में हम आपको द स्टोरी ऑफ ज्यूइश बताएंगे, हम आपको यहूदियों की कहानी सुनाएंगे। इसमें बहुत कुछ क्लियर हो जाएगा, दुनिया भर के तमाम कॉन्सेप्ट आपको समझ आ जाएंगे। वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़िए, फॉरेन रिलेशंस पढ़िए, आपकी कंट्री के एक्सटर्नल रिलेशंस को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करिए, या आज के समय में दुनिया भर के तमाम कॉन्फ्लिक्ट, पॉलिटिकल एनक्रोचमेंट्स पढ़िए, या फिर alignment of one country with another, आप सबकी ग्राउंड क्लियर हो जाएगी कि चीज़ें किधर को चल रही हैं, कॉन्सेप्ट क्या है। चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए, जब मैं बात करता हूँ ज्यूइश तो मैं बात करता हूँ इन लोगों की, द ज्यू। तो अब यहाँ पर कुछ शब्द निकल करके आएंगे, मैं वन बाय वन सब बहुत अच्छे से समझा दूंगा, आप बस प्लीज़ फोकस करिएगा, ये मेरी रिक्वेस्ट है। कहीं भी लॉस्ट मत होइएगा, घबराइएगा मत। मैं कोई भी नाम यूज़ करूंगा तो मैं उसकी कहानी बताऊंगा, मैं उसकी स्टोरी बताऊंगा, सो प्लीज़ टेंशन मत लीजिएगा। ओके, ज्यू। अब ज्यूइश पीपल जो हैं, तो ये सवाल आता है कि क्या इन्होंने अपने लिए ये ज्यू या ज्यूइश नेम शुरू से यूज, यूज़ करना शुरू कर दिया था? तो हम समझेंगे ये नाम कब से यूज़ होना शुरू हुआ, मैं आपको ये बताऊंगा। उसके पहले ये किस नाम से जाने जाते होंगे, हम उस नाम पर अभी पहले बात करेंगे। तो उसके पहले ये खुद को अधिकतर जिस नाम से एड्रेस कर रहे हैं वो इजराइलाइट, ओके, जो कि Israel शब्द से आता है, या हेब्रू पीपल कह के पुकार सकते हैं। तो दो नाम प्रचलन में, हेब्रू और इजराइलाइट। ओके, इस नाम की एग्जिस्टेंस समझनी है हमने, इसकी ओरिजिन समझनी है हमने कि ये नाम आया कहाँ से। उसको समझने के लिए मैं पहले यहाँ जा रहा हूँ द ज्यू, द ज्यूइश। तो एक नाम एग्जिस्टेंस में आता है और वो है अब्राहम। अब्राहम कहते हैं जो भी अब्राहमिक रिलीजन है, उनके जो गॉड हैं, क्रिश्चियनिटी में गॉड हैं, इस ज-, ज्यूइश कल्चर के अंदर आप उन्हें जेहोवा, याहवे कह करके पुकारते हैं और इस्लाम में आप उन्हें अल्लाह कह के पुकारते हैं। उनके द्वारा आदम और ईव को बनाया गया। इस्लाम में कहानी है कि एक मिट्टी, खास मिट्टी से बनाया गया। एडम और ईव से आते हैं अब्राहम। इब्राहिम की आगे संतान हुई, एक संतान तो थी इस्माइल, जहाँ से अरेबिक डिसेंडेंट्स आए। एक संतान जो है वो सारा से हुई, सारा से पैदा हुई और वो थी इसाक। इसाक। तो अब आदम के सन हैं इसाक। इसाक के आगे जो पुत्र हैं वो हैं जैकब, जिसे इस्लाम में याकूब भी कहते हैं, जैकब। ओके, इसमें किसी को कोई डाउट तो नहीं? ये फिर कौन हुए? ग्रैंडसन। इब्राहिम के क्या हुए? ग्रैंडसन जैकब। और कहते हैं कि जैकब ही का नाम Israel था, जैकब का नाम Israel था। जैकब का नाम Israel कैसे पड़ा मैं आपको भी पढ़ाऊँगा, अभी बताऊँगा। पहले हम जरा कहानी समझ लें कि ज्यूइश की लाइफ में इब्राहिम की पोजीशन क्या है। तो ज्यूइश ऐसा मानते हैं कि जो इब्राहिम हैं वो पहले ज्यू हैं, वो पहले ज्यू हैं, फर्स्ट, पहली चीज वो पहले ज्यू हैं, मतलब उन्होंने ज्यूइश सिस्टम खुद के लिए अपनाया, खुद के लिए अपनाया। तो मतलब जुदाइज्म इनसे आया, इब्राहिम से। जुदाइज्म किनसे आया? इब्राहिम से। आई बात समझ में? तो ज्यूइश लोगों का रिलीजन कहिए, कल्चर कहिए, एथनिसिटी कहिए, जुदाइज्म है। जुदाइज्म उनका कल्चर भी है, उनका रिलीजन भी हो सकता है और उनकी एथनिसिटी भी है, तीनों ही चीज़ें हैं। ओके, तो इब्राहिम जो कि पहले ज्यू हुए, यानी कि उन्होंने जुदाइज्म अपनाया, और ये भी माना जाता है कि इब्राहिम ही के द्वारा सीधे-सीधे बायोलॉजिकली भी ज्यूइश लोग पैदा हुए, ज्यूइश लोग पैदा हुए, आगे आए। तो इस तरह से जो इब्राहिम हैं वो फादर ऑफ ज्यूइश भी हैं।
यानी कि वो स्वयं ज्यू थे, तो उन्होंने जुदाइज्म का आरंभ किया, उन्होंने वो कल्चर खुद के लिए भी अपनाया, और उनके आगे जो डिसेंडेंट्स होते हैं वो ज्यूइश होते हैं, तो वो फादर ऑफ ज्यूज भी हैं। तो इस सेंस में अब्राहम फादर ऑफ ज्यूज हैं। ओके, क्योंकि जब हम तीनों अब्राहमिक रिलीजन्स की बात करते हैं तो उन तीनों अब्राहमिक रिलीजन में जुदाइज्म, क्रिश्चियनिटी और इस्लाम में सबसे पहले तो जुदाइज्म ही आ रहा है जो मोनोथेस्टिक है, बाकी तो बाद में आएंगे। तो अब्राहम का पहला रिश्ता यहाँ पर जुदाइज्म से ही बनता है। ओके, अब कहानी ये आती है कि इमीडिएट इम्पैक्ट ज्यूइश लोगों पर किसका आता है? That is Jacob. Jacob Jacob के बारे में ऐसा कहा जाता है कि उनके बारह पुत्र थे, ट्वेल्व सन। उनके वो जो बारह पुत्र थे उन्हीं के द्वारा बारह ट्राइब्स आती हैं, the twelve tribes. और ये जो ट्वेल्व ट्वेल्व ट्राइब्स हैं, यानी कि इन बारह ट्राइब्स की ये जो कॉन्फेडरेसी है, इनके आपस की एक संगठन जो है, यही संगठन, यही confederacy, the confederacy of twelve tribes एक समय में किंगडम ऑफ Israel होगी। यानी कि the confederacy of twelve tribes of Israelites sometime will become the kingdom of Israel. Okay, तो जैकब की महानता क्या है, जैकब का महत्व क्या है? जैकब के बारे में यह कहा जाता है कि उनका कॉन्टेस्ट हुआ, उनकी रेसलिंग हुई, उनकी जद्दोजहद हुई, उनका युद्ध हुआ। किसके साथ? अब अलग-अलग रिकॉर्ड्स में उन्हें अलग-अलग नाम से पुकारा गया है। कुछ रिकॉर्ड्स उन्हें गॉड कहते हैं, कुछ रिकॉर्ड्स उसे फरिश्ता कहते हैं, एंजल, कुछ रिकॉर्ड्स उसे मैन कहते हैं। अलग-अलग रिकॉर्ड में अलग-अलग नाम आते हैं। लेकिन जैकब जब कनान की तरफ आ रहे थे, जैकब जब कनान की तरफ आ रहे थे, अब आप पूछेंगे कनान, तो आज जो ज्यूइश स्टेट ऑफ Israel है आज के समय में, यानी कि जो पैलेस्टीनियन मुल्क, उसे कभी कनान का क्षेत्र कहते थे, द कनान। यहाँ का जो इंडिजीनियस कल्चर है उसे कनानीत कल्चर कहते हैं, कनानीत कल्चर। तो जैकब कनान की तरफ जब आ रहे थे, एक नदी किनारे उन्होंने एक रात बिताई।
और उस समय में कहते हैं कि उनके सामने प्रकट हुआ कोई मैन या कोई गॉड या कोई फरिश्ता जिनके साथ उनकी रेसलिंग हुई। जैकब उस चीज़ में प्रिवेल हुए, जैकब ओवरपावर नहीं किए जा पाए, जैकब टिके रहे, बने रहे, मजबूत रहे। और ये पिक्चर्स हैं, मैं पिक्चर आपको भी दिखाऊंगा। ऐसे में दिन चढ़ने तक ये चला, और दिन चढ़ने पर अब जब ये हुआ कि जैकब प्रिवेल कर गए, सामने चाहे गॉड था या कोई भी था, तो जैकब ने फिर उन्होंने कहा कि अब मुझे ब्लेस करिए, मैं टिका रहा, मैं प्रिवेल हुआ, मैं ओवर पावर नहीं हो पाया। तो फिर उन्होंने उन्हें नाम दिया Israel. Israel एक मैस्कुलिन नेम है, मतलब Israel वो जो कॉन्टेंडेड विद गॉड है, वो जिसने रेसलिंग की है गॉड के साथ, that person is Israel. यानी कि नाम is Israel, Israel, okay, Israel. तो इसलिए जैकब का नाम Israel है, ओके। और सभी इस, सभी जैकब से संबंधित लोग खुद को daughters and son of Israel कह के पुकारते थे। तो लंबा समय लगा जब तक यही चलता रहा कि we are sons and daughters of Israel, यही नाम था इनका मेन, इसलिए ये सब कहलाए इजराइलाइट। ये सब क्या कहलाए? इजराइलाइट। ओके, इतनी बात क्लियर हुई? तो जैकब से शब्द आता है Israel. अब ये जो इजराइलाइट खुद को कह रहे हैं, ये एक जनता के रूप में, एक फॉलोअर के रूप में बटे हुए हैं किन कबीलों में? वो जो जैकब की बारह संतानों के द्वारा लीड किए जाने वाले बारह कबीले, ये बारह कबीले। अब ये बारह कबीले कहाँ स्थापित हैं, स्थित कहाँ हैं? तो बारह कबीलों में से टेन ट्राइब्स नॉर्दर्न किंगडम में स्टैब्लिश हैं, नॉर्दर्न किंगडम। और ये नॉर्दर्न किंगडम का नाम क्या है? The kingdom of, the kingdom of Israel. तो एक है kingdom of Israel northern side में, कनान के इलाके में नॉर्दर्न साइड पे, और दो कबीले, टू ट्राइब्स साउथ में सेटल्ड हैं, कहां पर? The kingdom of, kingdom of Judean mountain, the Judean, the Judean. तो दक्षिण के दो कबीले the kingdom of Judean, उत्तर के दस कबीले the kingdom of Israel. तो ये दो kingdom, the kingdom of Israel, the kingdom of Judean, किंगडम ऑफ Israel में रह रहे हैं the Israelis, the Israelites. Kingdom of Judean में रह रहे हैं the Hebrews, the Hebrews. और ये कलेक्टिवली हैं बारह कबीले, the twelve tribes of overall sense में you can call them the Israeli, the Israelite. Okay, ये दोनों को मिला करके, दक्षिण और उत्तर को मिला करके, तो ये किंगडम्स एग्जिस्ट कर रही हैं। जैकब का नाम आपने सुन लिया, क्या समय आगे बढ़ सकता है जैकब से? अब देखिए, एक्सकवेटरी एविडेंसेस के द्वारा भी कुछ डेट्स दी गई हैं, और जो हेब्रू बाइबल है, हेब्रूज की बाइबल, वो बाइबल में जो लिखे हुए कंटेंट हैं, मेजॉरली इजरायली लोग खुद को उसी कंटेंट से जोड़ करके देखते हैं, और जो उसमें लिखा हुआ है वो उसे सच मानते हैं, उसी को डेट्स मानते हैं, और उन्हीं लेजेंड्स को लेजेंड मानते हैं, उन्हें अपना एंसेस्टर मानते हैं, उन्होंने अपना फैक्ट मानते हैं। मतलब हेब्रू ज्यूइश लोगों की अधिकतर जीवन का जो सत्य है वो उनकी बाइबल से आता है, the Hebrew Bible. इतनी बात क्लियर? तो हेब्रू बाइबल में कुछ चीज़ों की डेट 1500 बीसी के अराउंड की बताई जाती है, शायद इतिहासकार उस डेट को हज़ार ग्यारह सौ बीसी बताएँ। चार पाँच सौ बीसी की एक एनॉमली तो एग्जिस्ट करती है, इस चीज़ को लेकर के आप ज़्यादा टेंशन ना लीजिएगा। लेकिन ओवरऑल एक कंसेप्ट आता है कि ज्यूइश लोगों का, इजरायली लोगों का गोल्डन एज कब आई, इनकी गोल्डन एज का समय कब हुआ करता था। अब यहाँ पर कहानी आती है तीन शासकों की, उनमें से दो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, मैं उनके नाम लिखता हूँ। इनकी डेट्स यहाँ पर क्लियर हैं, इनकी डेट्स लगभग लगभग क्लियर हैं। तो 1037 से लेकर के 931 बीसी के बीच में तीन लोग आएँगे, जिनमें से अगर मैं पहले को निकाल दूँ तो बाकी के दो का जो डेट यहाँ पर चल रही है वो लगभग 110 बीसी से एक 931 बीसी तक, एक सत्तर का साल, एक अस्सी का साल का कार्यकाल ये वाला, अदरवाइज ये वाला पूरा। कौन कौन आया इसमें? तो nine one thousand thirty seven BC को मैं किस डेट से जोड़ रहा हूं? The ruler that is Saul, the Saul. Okay, Saul कौन है? सॉल वो है जिसको ये जिम्मा जाता है कि उसने kingdom of Israel, kingdom of Judean, इन दोनों को मिला करके United Kingdom of Israel establish की। तो United Kingdom of Israel, the empire of Israel किसने एस्टेब्लिश किया? सॉल ने। United Kingdom of Israel establish किया सॉल ने। उनके बाद बारी आती है 1010 बीसी की, और ये कौन है? डेविड। ये है डेविड। ये सब है अब्राहिम से ही चल रहे हैं आगे सारे। डेविड की खासियत क्या है? डेविड ने जेरूसलम जीता। डेविड ने जेरूसलम जीता। किसने जीता जेरूसलम? डेविड ने। और डेविड ने जब जेरूसलम जीता तो डेविड ने डिक्लेयर किया कि जो यूनाइटेड किंगडम ऑफ Israel है, इसकी कल्चरल, पॉलिटिकल और इकोनॉमिक कैपिटल सदा तक इस जेरूसलम ही रहेगी।
एक हज़ार बीसी की घोषणा है ये। और यहूदी इन्हीं विचारों से जुड़े हैं पूरी धरती पर। तो समझ लीजिए कि जेरूसलम उनके लिए फिर क्या है। वो तो उसे एक प्रॉमिस्ड कैपिटल मानते हैं कि वो तो वादा की हुई कैपिटल है, हमसे वचन हो रखा है डेविड के समय का कि यही कल्चरल, पॉलिटिकल और इकोनॉमिक कैपिटल होगी यूनाइटेड किंगडम ऑफ Israel की। तो जब भी Israel बनेगा किंगडम, तो उसकी कैपिटल तो फिर जेरूसलम ही होगी, वो ये मानते हैं। इसके बाद आते हैं सोलोमन, जैसे सलमान भी कह सकते हैं अपन, सोलोमन से सलमान आता है, जैसे जैकब से याकूब आता है। ये शब्द बस बहुत से नाम जो इस हेब्रू कल्चर में है वो इस्लाम में इस तरह से होते चले जाएँगे। अब्राहिम इब्राहिम हो जाएँगे वहाँ पर आकर के, इसी तरह से जैकब याकूब हो जाएँगे, मोसेस मूसा हो जाएँगे वहाँ पर, और सोलोमन सलमान हो जाएँगे, इस तरह से डेविड दाऊद हो जाएँगे। ओके, ये नाम ऐसे बन जाएँगे। ओके, अब आते हैं इनके बाद सोलोमन। सोलोमन ने क्या किया, वो जो जेरूसलम डेविड ने जीता, स्थापित किया, वहाँ पर माउंट मोरिया पर फर्स्ट टेंपल का निर्माण किया 957 बीसी में। ये फर्स्ट टेंपल और सेकंड टेंपल वर्ड आप ऑलवेज सुनेंगे जब भी आप ज्यूइश लोगों के बारे में पढ़ेंगे, जैसे हम आज की डेट में टेंपल माउंट के रूप में भी जान रहे हैं, जिसकी वॉल बाकी है। तो the first temple constructed by Solomon in somewhere around 1000 BC, that is exactly 957 BC। और आज की Israel की लाइब्रेरी में इसका इमेजिन्ड स्केच रखा गया है कि कुछ ऐसा रहा होगा जब ये बनाया गया होगा। वो मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि जब ये बनाया गया होगा तो कैसा रहा होगा, देख लीजिए। ये Israel की लाइब्रेरी का चित्र है जहाँ पर ये रखा गया है इस फॉर्म में कि ये कुछ ऐसा होगा जब ये बनाया गया होगा। पहला बार बनाया गया सोलोमन के द्वारा, the first temple, और उसके बाद बनाया जाएगा, डेट डाउट है कि एग्जैक्ट फर्स्ट सेंचुरी बीसी या फर्स्ट सेंचुरी कॉमन एरा के around Herod the Great. Okay, clear? ये है फर्स्ट टेंपल, वहाँ बनेगा फिर the second temple, यहीं पे the second temple reconstruction. इतनी बात समझ में आई? चार व्यक्तियों के अहम नाम, Abraham the father of Jewish, Judaism के आरंभ, जैकब इन इटसेल्फ Israel, जहाँ से आते हैं Israeli, immediate Israeli origin Jacob, the twelve son, the twelve tribes.
David, Jerusalem, sorry Saul, United Kingdom of Israel, किसको जोड़ करके बनाया? The kingdom of Israel, the kingdom of Judean, then David the Jerusalem, and then Solomon the first temple. Deity Yahweh, God कौन है? याहवे। मंदिर के गॉड है याहवे। ओके, यहां तक मैं समझाना चाहता था, ये समझ आ गया। अब ये जो यूनाइटेड किंगडम ऑफ Israel है ये चलेगी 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 चलेगी। पहला डेंट इस पर 722 बीसी पे आएगा, पहला डेंट, पहली परास्त पराजय मिलेगी इसे। वो किनके द्वारा दी जाएगी अभी बताऊंगा। फिर भी आगे चलेगी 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 और आखिरी डेंट यहां पर आएगा 586 या 87 बीसी में। उस समय में फिर ज्यूइश यहां से बिखरेंगे इधर उधर। ओके, तब तक के लिए अब ये यूनाइटेड किंगडम चल रही है कनान के इलाके में, चल रही है चल रही है। कनान वो इलाका जहां इब्राहिम हुए, कनान वो जहां जैकब थे, कनान वो जहां डेविड, कनान वो जहां सोलोमन। हर यहूदी वहां जाना चाहता है जहां कनान है। पूरी पृथ्वी पे वो कहीं भी हो उसे कनान जाना है जहां उसके एंसेस्टर्स हैं। ये स्टोरी कभी छूटी ही नहीं यहूदियों से, उनके साथ ही रही ये स्टोरी। अब आते हैं फिर से वापस जैकब पे। ऐसा माना जाता है कि जैकब के समय में इस डेट को लिया जा रहा है समवेयर अराउंड 1200 बीसी, लेकिन आई वही मैंने बताया हेब्रू बिब्लिकल अगर कॉन्टेक्स्ट देखें तो वो इस डेट को 1500 बीसी भी ले लेते हैं इस डेट को। ऐसा कहा जाता है कि सूखा पड़ गया, Israel के इलाकों में सूखा पड़ने लगा, बहुत जबरदस्त सूखा जब पड़ गया तो यहां से जैकब अपने इन ट्राइबल कॉन्फेडरेसी यानी कि इन लोगों को लेकर के इजिप्ट के क्षेत्र में चले गए। वहां पर नील नदी थी, खेती थी, जीवन था, वहां चले गए। लेकिन वहां पर पहले से ही इजिप्शियन बस रहे थे। फराओ शासकों का साम्राज्य था, the pharaohs of Egypt. Pharaohs के वो ममीज, फराओज के वो स्फिनिक्स, फराओज के बनाए हुए वो पिरामिड, फराओ शासन। तो ऐसा कहा जाता है कि इजिप्शियन की उस मेजॉरिटी पॉपुलेशन में ज्यूइश माइनॉरिटी में हो गए और एक समय ऐसा है कि इजिप्शियंस ने उन्हें एनस्लेव कर लिया, उन्हें अपना दास बना लिया। लंबी जद्दोजहद चली उनकी इंस्लेवमेंट से निकलने की, लेकिन हो ना पाए, ये हो ना पाया। फिर अंततः यहूदी ईश्वर इंटरवीन हुए, यानी कि यहूदियों का मानना है कि उनकी ईश्वर इंटरवीन हुए और उन्होंने फराहों के साम्राज्य में प्लेग फैला दिया, मजबूर कर दिया फराहों को कि वो मुक्त करें ज्यूइश लोगों को। और उन्हें मुक्त कराने का यह सारा जिम्मा जिस पर सौंपा गया उनका नाम है मोसेस, प्रॉफिट मोसेस।
यहाँ पर एंट्री हो रही है प्रॉफिट मोसेस की। और ऐसा कहा जाता है कि प्रॉफिट मोसेस इंस्लेवमेंट से मुक्त करा करके जूइश लोगों को इजिप्ट से निकले और सिनाई पेनिनसुला के बिहड़ों में, बंजरों में कई वर्षों भटकते रहे, लगभग 40 साल भटकने की भी कहानी है। और भटकते भटकते वहाँ पर इन जूइश लोगों को सिनाई पेनिनसुला में रिसीव हुई the will of God, God के दर्शन, वो कमांडमेंट्स रिसीव हुई और वहाँ से फिर ये गए the promised land, the Judean area, वहाँ से इन्होंने Israel का रुख किया। तो ये है the story of great exodus, the story of great exodus of the Jewish people from the मिस्र, the Egypt. Date जो है 1500 बीसी से देर की नहीं होगी, 1500 बीसी से आगे नहीं जाएगी, समवट अराउंड 1000 से 900 बीसी से पहले नहीं है ना, 1500 बीसी से आगे नहीं है, 900 1000 बीसी से पहले नहीं है, इसके बीच ये वेरी कर रहा है अलग अलग एविडेंसेस के वजह से कहीं भी रखिए अब आप, आई बात समझ में। लेकिन कहानी यही है कि इजिप्ट से निकले, सिनाई पेनिनसुला से हुए, गॉड का विजन रिसीव हुआ, सीधे जुडियन माउंटेन की ओर, वहाँ पर जाकर के सेटल हुए और फिर वहाँ पर प्रॉस्पेरस हुई क्या, that is the kingdom of Israel, वो प्रॉस्पेरस होती रही। ऐसी एक कहानी है। यही वो जगह है जब उन लोगों को जगह जगह पर चीज़ें पार कराने के लिए आपने बचपन में किताबों में या कई कहानियों में देखा होगा कि मोसेस ने पानी को दो हिस्सों में बांट दिया, लोग निकलने शुरू हो गए, वाटर दो हिस्सों में डिवाइड कर दिया। ऐसी सारी चीज़ें आपने चित्रों में और कहानियों में पढ़ी या देखी होंगी। आई बात समझ में? तो मूसा एक इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी हैं जुदाइज्म के अंदर, the prophet Moses. जैसे कि प्रॉफिट जीसस हैं क्रिश्चियनिटी में, जैसे प्रॉफिट मोहम्मद हैं इस्लाम में, वो इंपॉर्टेंट हैं। गॉड का वो जो इंस्ट्रक्शन है, गॉड की वो जो टीचिंग्स हैं, यानी कि याहवे की टीचिंग्स, याहवे की वो इंस्ट्रक्शंस, उसे कहते हैं तुर्रा, उसे कहते हैं तुर्रा। तो that is Torah, the most sacred text of Judaism, Jewish लोगों का मोस्ट सेक्रेड टेक्स्ट। हिब्रू लोगों की जो बाइबल है उसकी पहली पाँच किताबों को तोरा कहते हैं, उसकी फर्स्ट फाइव बुक्स को तोरा कहते हैं। इस तोरा पर जो डिबेट्स हुई हैं, डिस्कशंस की हैं, इसे जिन्होंने समझा है वो टीचर्स, जिन्हें कहते हैं रब्बिस। क्या कहते हैं? रब्बी। रब्बिस से शब्द रब्बी से शब्द रब, रब माने टीचर।
आई बात समझ में? तो वो जो इंस्ट्रक्शंस आई हैं ईश्वर से, वो तो हो गया तोरा, लेकिन तोरा के ऊपर ये डिस्कशन, उसकी इंटरप्रिटेशन, उस पर विचार, अलग अलग टीचर्स में संवाद, डिबेट, शास्त्रार्थ, ये सब चला रब्बियों के बीच में। तो उससे जो उभरी पुस्तक वो है तालमुंड, वो है तालमुंड। तो तुर्रा और तालमुंड दो महत्वपूर्ण ग्रंथ हैं जुदाइज्म के, जैसे कि जैसे कि कुरान और हदीस यानी कि सुन्ना, दो इंपॉर्टेंट टेक्स्ट हैं इस्लाम के। जैसे कि Old Testament and New Testament important ग्रंथ हैं क्रिश्चियनिटी के। आई बात समझ में? वैसे ही ये तुर्रा और टालमुंड। क्लियर हुई कहानी? तुर्रा सीधा ईश्वर का विजन, तालमुंड चर्चाएँ, विचार, विमर्श, निष्कर्ष, डिबेट्स ऑफ the रब्बीस। इसका समय तालमुंड का समवेयर अराउंड टू सेंचुरी बीसी से टू सेंचुरी कॉमन एरा के बीच का है इनकी रचनाएँ। और मैं आपको बता दूँ कि तुर्रा 515 बीसी तक, 515 बीसी तक वर्बल ही रही, मौखिक ऑरल ही रही। पूरी दुनिया में यही हुआ ना, तब तक चीज़ें ओरल ही रही। 515 बीसी के अराउंड ये राइट डाउन की गई है तुर्रा। तुर्रा जैसे भारत में वेदों के साथ हुआ, पूरी दुनिया में यही होता है। इतनी बात समझ में आई? अब परिवर्तन आने शुरू होंगे, अब यहूदियों के जीवन में बिखराव आना शुरू होगा। कैसे? जब हमने फर्टाइल क्रिसेंट पढ़ा था, यानी कि मेसोपोटामिया के क्षेत्र पढ़ा था, तो एक चीज ये थी कि एक समय हुआ करता था कि उस क्षेत्र में सुमेरियंस हुए, असीरियंस हुए, अकादियंस हुए, बेबीलोनियंस हुए। अब ये रिसर्जेंस होगा इनका दोबारा, फिर से पुनर्आगमन होगा, neo Syrian, neo Assyrians, neo Babylonians. तो 722 बीसी में इन नियो असीरियन रूलर्स ने इस कनान इलाके को रेड किया और उत्तर की 10 tribes, the kingdom of Israel की 10 ट्राइब्स को परास्त करके विजय प्राप्त कर ली, जीत लिया उस इलाके को। अभी भी सेल्फ गवर्नमेंट के तहत रह गई दक्षिण की दो tribe, the kingdom of Judean, यानी कि 722 के असीरियंस के इस हमले ने यूनाइटेड किंगडम ऑफ इजराइल तोड़ दी। 12 कबीलों में से, 12 कबीलों की कॉन्फेडरेसी में से उत्तरी क्षेत्र के 10 कबीले परास्त और वो अधीनस्थ हो गए हैं, सब्जुगेट कर लिए गए हैं नियो असीरियंस के द्वारा। अब अगला बड़ा पड़ाव 586 बीसी, नियो बेबीलोनियंस नियो बेबीलोनियंस के द्वारा दक्षिण के बचे हुए दो कबीले, the Judean the tribes, उन्हें भी परास्त करके ख़त्म कर दिया गया। अंततः बारह की बारह ट्राइब्स खत्म। यूनाइटेड किंगडम ऑफ Israel तो पहले ही खत्म हो गई थी। Kingdom of Israel and kingdom of Judean दोनों सब्जुगेट हो गई और 586 के इस हार को हम मानते हैं एक तरह से एंड हो जाना किंगडम ऑफ Israel का। एक तरह से इस इलाके से इज़राइलों का अंत, यानी कि बड़े स्तर पर बेबीलोनियंस ने इज़राइलियों को परसिक्यूट किया, उनके ग्रंथों, उनके इतिहास को नष्ट करना चाहा, उनके साइनागॉग्स, उनके आर्किटेक्चरल डेवलपमेंट्स को ख़त्म करना चाहा, ध्वंस किया, और यही वो समय है जब फर्स्ट टेम्पल बेबीलोनियंस ने तोड़ दिया। सिक्स्थ सेंचुरी बीसी में बेबीलोनियंस के द्वारा, यानी कि 586 बीसी, जिसे मैं अगर एग्जैक्ट डेट कहूँ तो फर्स्ट टेम्पल जो कि सोलोमन के द्वारा बनाया गया था उसे ध्वंस कर दिया गया, ताकि ना रहे उनकी कोई निशानियां, ना रहे उनके विचार, ना उनके सीनियर एंसेस्टर्स बचें, अब वो अपने अस्तित्व ही भूल जाएं। यानी कि जो भी लोग लोकल कल्चर के लिए रिस्पॉन्सिबल थे, असीरियंस ये चाहते थे कि वो ख़त्म कर दिए जाएं ताकि लोकल इंडिजिनियस कल्चर कोई बचे ही ना, हमारे बेबीलोनियन के गॉड्स ज़्यादा शक्तिशाली हैं ये स्थापित हो जाए, हमारे ईश्वर ज़्यादा ताकतवर हैं ये स्थापित हो जाए, इनके ईश्वर और उनसे जुड़े मंदिर ध्वस्त करो, इनके विचारों को ध्वस्त करो, इनके ग्रंथों को, इनकी नॉलेज को ध्वस्त कर दो, ख़त्म कर दो, इन पर कल्चरल, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक और फिजिकल हर तरह की विक्ट्री अचीव कर लो। आप किसी की संस्कृति से ही किसे विमुख करना चाहते हैं, कल्चर से डिप्राइव कर देना चाहते हैं, आप उस पर इतनी बड़ी विजय हासिल करना चाहते हैं, ऐसी चीज़। लेकिन मैं बताऊंगा कि यहूदी फिर भी नहीं टूटे। फर्स्ट टेम्पल टूटा लेकिन वो टूटे नहीं। क्यों नहीं टूटे मैं भी बताऊंगा। उनकी, उनका पर्सपेक्टिव भी बहुत डिफरेंट चला इस मामले में। यह घटनाक्रम हुआ by the time of Babylonians. लेकिन बेबीलोनियंस भी कितना चल पाते हैं, थोड़ा ही समय चल पाए। समय जैसे ही आगे बढ़ा, 539 बीसी पर्शिया यानी कि आज के ईरान के क्षेत्र में एक शक्ति उभरी, जिसे मैं अकेमेनियंस कहता हूं। अकेमेनियंस यानी कि अकेमेनिड एम्पायर, जिसके दो शासक बहुत महत्वपूर्ण, साइरस और दारियस, जो कि भारत भी आए, जो कि उस समय में भारत भी आए, जिनके चलाए हुए सिक्कों का प्रमाण भारत में भी मिलता है, जिनकी इस्तेमाल होने वाली खरोष्ठी लिपियां अशोक के द्वारा लगाए गए एडिक्ट्स में भी मिलती हैं। एकेमेनियंस का प्रभाव भारत के उत्तर पूर्वी इलाके, उत्तर पश्चिमी इलाके नॉर्थ वेस्ट में मिलता है और मौर्यों के आर्किटेक्चरल स्टाइल में एकेमेनियंस का इम्पैक्ट दिखता है, क्योंकि मौर्यंस आए 320 के बीसी के अराउंड और एकेमेनियंस का आक्रमण भारत में यानी कि पर्शियंस का आक्रमण भारत में 550 बीसी के अराउंड होने लग गया था।